आइए बच्चों, अब हम फर्स्ट क्लास का अगला चैप्टर लेते हैं, जो कि एक पोएम है, वन Little Kitten. आइए इसके हम सॉल्यूशन करते हैं, क्योंकि हम इसको पिछले वीडियो में एक्सप्लेन कर चुके हैं। How many kinds of creatures are there in the poem, यानी कितने प्रकार के क्रिएचर्स हैं, जीव हैं पोएम में। तो आंसर लिखेंगे there are fifteen kinds of creatures in the poem. Are the seals happy, तो क्या जो सील्स हैं हैप्पी हैं? तो no, the seals are not happy. आप चाहे तो उसके आगे ये भी लिख सकते हैं द सील्स आर सैड, लेकिन इतना भी चल जाएगा। Let us talk. Where do the fish live, जो मछलियां हैं कहाँ रहती हैं? तो फिश लिव इन वाटर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, what are the other things found in water, कौन सी चीजें हैं जो दूसरी पानी में पाई जाती हैं? The other things found in water are, जैसे प्लांट्स है, पेबल्स है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन क्योंकि ये फर्स्ट क्लास का चैप्टर इसलिए हम कम लिखेंगे, एटसेट्रा लगा दिया इसलिए हमने आदि आदि। There are many creatures in the poem, poem में बहुत सारे क्रिएचर्स हैं, जीव हैं। Which ones have you seen, कौन सा है जो आपने देखा है? तो आंसर है आई हैव सीन कैट्स। जैसे आप अलग आंसर हो सकता है इसका, कैट्स देखिए, butterflies, rats, fish and elephants. अगर आपने इससे ज़्यादा देखी आप ज़्यादा लिख सकते हैं, कम देखिए कम लिख सकते हैं। ये आंसर वेरी कर सकता है, भिन्न भिन्न कर सकता है। Tell us about when you feel, और अब आपको बताइए जब आप फील करते हैं सैड, हैप्पी, नर्वस या brave, B R A V E, क्योंकि ये छूट गया था तो मैंने लिख दिया इसका। तो आइए देखते हैं। तो सैड, सैड कब फील करते हैं? I feel sad when mother does not let me go out to play, जब माँ मुझे बाहर खेलने जाने नहीं देती है। तो आप कोई और आंसर भी लिख सकते हैं, ये आंसर वेरी कर सकते हैं। अब ब्रेव कब महसूस करते हो? आई फील ब्रेव, मैं ब्रेव महसूस करता हूँ, बहादुर महसूस करता हूँ, when I ride a horse, जब मैं घुड़सवारी करता हूँ। ऐसे ही इस आंसर को भी वेरी हो सकता है, अलग आंसर हो सकता है। Happy, I feel happy when I get get an apple, तो यहाँ एन होगा, ये मिसप्रिंट हो गया था, तो ए एन एप्पल कर लेना आप इसे।
इसको यहाँ पे एन कर लेना। अगला आंसर है nervous. I feel nervous during my exam. Exam के दौरान मैं नर्वस फील करता हूँ। तो इस प्रकार ये चारों आंसर अलग-अलग हो सकते हैं आप सभी के। आइए आगे चलते हैं। Make faces to show your feelings to your friends. चेहरे बनाइए अपने दोस्तों को अपनी फीलिंग्स दिखाने के लिए। तो इसमें जैसे फीलिंग्स दिखा रखी है इन्होंने, सैड, ब्रेव, नर्वस और हैप्पी। तो आप अपने आप बनाइए, जैसे ये तो इन्होंने बनाई रखे, आप अपने आप बनाएंगे। एक सैड चेहरा बनाएंगे, एक ब्रेव का चेहरा बनाएंगे, एक नर्वस का और एक हैप्पी का। आइए आगे चलते हैं। Look at the pictures of the animals given below and underline them in the poem, then trace the letters. जो पोएम दी गई है उसमें आपको ये पिक्चर्स देखनी है और अंडरलाइन करना है इनको। पोएम में जो है इनको एनिमल्स के नाम है जो ये below and underline them in the poem. Poem में इनको अंडरलाइन करेंगे आप जो चैप्टर में दे रखी है, और फिर उसके बाद इनको ट्रेस करेंगे ऐसे, बाकी आप स्वयं करेंगे। ये सभी पोएम के अंदर है। से अलाउड, जोर से बोलिए, तो आपको इनको जोर से बोलना है, ऊंची आवाज में बोलेंगे आप, जैसे am, he, if, in, is, it, me, my, no, of, on, show, to, us, we, all, and, bad, big, bit, but, can, cat, cry, day. Dog, fat, let, met, not, one, pig, rain, red, sad, saw, sit, sun, ten, the, try, to, was, wet, you.
लुक एंड रीड, देखो और पढ़ो। से दीज वर्ड्स अलाउड, ये जो वर्ड्स है इनको आप अलाउड ऊँचा बोलेंगे, जोर से बोलेंगे। देन मैच देम, फिर उनको मैच करेंगे विद द पिक्चर्स, पिक्चर्स से by the by drawing lines, lines खींच के। तो ये जैसे bag, tin, hen, pen, tap, axe, ant, fox, cap, cot, तो ये नीचे दे रखे हैं, तो आप इनको करेंगे। कुछ मैं करके दिखा देता हूँ, जैसे ये एक्स है और ये एंट है और ये टेप है, बाकी आप स्वयं करेंगे। अब जो आपने किया उसमें से आप भरेंगे, fill in the blanks from the words given above, जो ऊपर वर्ड दिए गए उनमें से आप भरेंगे। जैसे यहाँ मैंने भर दिया आपके लिए, B A G bag, H E N hen, T A P tap, C A P cap, T I N tin, C A T cat, A N T ant, P N pen, F O X fox, A X C axe. तो ये आप स्वयं भरेंगे अपनी बुक में। उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आए होंगे। चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। Thank you.